पिजीज कीचन में आज हम बनाएंगे इंडो चाइनीज एसीपी चीली पोटेटो रेस्टोरेंट में चाउमीन के बाद सबसे ज़्यादा ओर्डर की जाने वाली डिस इसे घर में भी हम बहुत आसानी से बना सकते हैं तो चलिए बनाते हैं चीली पोटेटो इसके लिए सबसे पहले हमने ये पांच बड़े आकार के आलू को छिल करके धो लिया है अब इस आलू को हमें फ्रेंच फ्राई के सेप में कट करना है टॉप और बॉटन के राउंड सेप को कट कर लेते हैं इस तरह से इन आलू को फ्रेंच फ्राई के तरह हम काट लेते हुँ इन कटे हुए आलू को ठंडे पानी के एक बाउल में हम रख देते हैं ताकि यह काला नहीं परे गैस ओन करके एक पतीले में हमने एक लीटर पानी को गरम होने के लिए रख दिया है पानी जब थोड़ा गरम हो जाए तो हम इसमें डालेंगे एक चमच नमक और एक चमच बेनेगर बेनेगर हम इसलिए डालते हैं ताकि आलू तूटे नहीं एक उबाल आने के बाद इसमें हमने सारे आलू को ट्रांसपर कर दिया है लगभग एक मिनट तक हाई फ्लेम पर पकने के बाद इन आलू को हम एक इस्टेनर में निकाल लेते हैं जब तक ये आलू हमारा ठंडा होता है तब तक हम इसके लिए एक बेटर तयार कर लेते हैं बेटर बनाने के लिए हमने ये एक कप मैदा, आधा कप कॉर्ण फ्लोर, एक चमच नमक और थोड़ी सी क्रस्ट कीवी काली मिर्च और आधा चमच सोडा थोड़ा थोड़ा पानी डाल कलके इसको हम मीडियम थीकनेस बाला एक बेटर तयार कर लेते हैं बेटर भी हमारा तयार हो चुका है और ये आलू भी ठेंडे हो चुके हैं तो अब हम इस आलू को करते हैं फ्राइए गैस अन करके हमने इसके उपर रख दिया है पैन, पैन जब गरम हो जाए तो इसमें हम डालेंगे तेल अब ये तेल गरम हो चुकी है तो अब हम एक-एक आलू को बेटर में डुबा करके और तेल में डालते हैं इस आलू को क्रिस्पी बनाने के लिए हम दो बार फ्राई करेंगे पहली बार जब ये थोड़ा सा लाइट फ्राई हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे फिर जब ये थंडी हो जाए तो फिर से हम इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे ये आलू एक बार फ्राई हो चुके हैं थोड़ा थंड़ा होने के बाद दुबारा हम इसे क्रिस्पी बनाने के लिए एक बार और फ्राई कर लेते हैं आलू अब crispy fry हो चुके हैं तो अब करते हैं हम gravy की तैयारी गरम कराही में अब हम डालते हैं 3 चम्मच तेल तेल जब गरम हो जाए तब हम इसमें डालेंगे ये कटी हुई एक खडी मिर्ची हरी मिर्ची थोड़ा चटक जाए तो इसमें हम डालेंगे ये कटी हुई एक चमच अदरक अदरक को भी थोड़ा फ्राई कर लेते हैं जब अदरक फ्राई हो जाए तो हम डालते हैं ये बारी कटी हुई लासन लासन जब थोड़ा सा चटक जाए तो इसमें हम डालेंगे बारी कटा हुआ प्याज इसे भी थोड़ी देर अच्छी तरह से भून लेंगे प्याज जब हमारा light brown हो जाए तो हम इसमें डालते हैं कटे हुए spring onion और मोटे आकार के कटे हुए प्याज और तीनो तरह के सिम्ला मिर्च जैसा कि हम जानते हैं चाइनिज फूद में ज्यादा वेजटेवल को पकाया नहीं जाता है इसे हलका साम रोष्ट करेंगे और डालेंगे इसमें सारे शॉस रेड चीली सॉस दो चमच टेमेटो केचप दो चमच सोया सॉस दो चमच सॉस को अच्छी तरह से सबजी में मिलाने के बाद हम इसमें डालते हैं एक चमच बैनेगर इसके ग्रेवी के लिए हमने दो चम्मच कॉर्ण फ्लोर में थोड़ा सा पानी डाल करके पतला घूल तयार कर लिया है अब इससे डाल देते हैं ग्रेवी अगर गारी लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करके इससे चलाएं कुछ देर तक हाई फ्लेम पर फ्राई करके अब हम इसमें डालते हैं फ्राई किये हुए आलू अब इस आलू को इस ग्रेवी में अच्छी तरीके से मिला देते हैं सबसे आखरी में हम डालते हैं आधी चम्मच नमक ताकि हमारी सबजियां क्रंची रहे नमक कम ही डालें क्योंकि सॉस और आलू दोनों चीज में नमक है इसे ज़्यादा देव तक फ्राइ नहीं करना है नहीं तो आलू सॉफ्ट हो जाएंगे इसलिए अब हम इसे फ्लेट में निकाल लेते हैं यह चीली पेटेटो बन करके तयार हो चुका है इसमें एडिशनल फ्लेवर के लिए हम स्प्रिंग ओनियन और तिल उपर से डालते हैं अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक और सेयर कीजिए और हमारे चैनल पीजीज कीचन को सब्सक्राइब करना ना भीएंगे